Hey guys, welcome to Tech Program Mind. आज की वीडियो में फिर से हम दो जॉब रिक्रूटमेंट का देखने वाले हैं। फर्स्ट जो कि zoho कंपनी की तरफ से आ रही है एंड सेकंड trianz कंपनी की तरफ से आ रही है। एंड आज की वीडियो में आप सभी एलिजिबल होने वाले हो, चाहे आपने बी बी टेक करा हुआ है, एम एम टेक करा हुआ है, बी सी ए करा हुआ है, बी एस सी करा हुआ है, एक्स वाई जेड आपने कुछ भी करा हुआ है, आज की वीडियो में एलिजिबल होने वाले हो। तो वीडियो को पूरा लास्ट तक देखना, बताने वाला हूँ कैसे अप्लाई करना है, कौन कौन इसे अप्लाई कर सकता है, क्या एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है, क्या आपके सिलेक्शन का प्रोसेस होने वाला है, क्या आपके एग्जाम का पैटर्न होने वाला है, कितनी आपको सैलरी मिलने वाली है, सब कुछ मैं बताने वाला हूँ। एंड इन दोनों के अप्लाई का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, आप सिंपल पे क्लिक करके इसको अप्लाई कर सकते हो। एंड डिस्क्रिप्शन में और भी कंपनियों के लिंक मिलेंगे, आपने उनके लिए अप्लाई नहीं करा उनके लिए अप्लाई करिएगा, अभी भी काफ़ी लिंक एक्टिव है। तो पहले बात करते हैं zoho कंपनी के बारे में। तो zoho कंपनी अभी हायरिंग कर दी है फ्रेशर को प्लस एक्सपीरियंस को फॉर सॉफ्टवेयर डेवलपर पोजीशन के लिए। अगर आप फ्रेशर हो या आप किसी कंपनी में काम कर चुके हो तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। कंपनी ने मेंशन करा हुआ है आपके पास जीरो से लेकर टू ईयर का एक्सपीरियंस है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। मीन्स आप नाइनटीन बैच के स्टूडेंट हो, ट्वेंटी बैच के स्टूडेंट हो या ट्वेंटी वन बैच में पास आउट होने वाले हो तो आप तीनों इसको अप्लाई कर सकते हो। बात करें डिग्री के बारे में तो मैंने आपको बताया आपने ग्रेजुएशन में कुछ भी करा हुआ है, B B tech, M E M tech, B C A, B S C, M S C, M C A, M com, X Y Z आपने कुछ भी करा हुआ है, आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अगर आप एग्जाम क्रैक करते हो कंपनी का, इंटरव्यू क्रैक करते हो कंपनी का, तो आपको जॉब मिल सकती है कंपनी की तरफ से फॉर सॉफ्टवेयर डेवलपर पोजीशन के लिए। एंड यहाँ परसेंटेज का क्राइटेरिया मेंशन नहीं करा हुआ है, आपका सिक्सटी परसेंट से कम है आपके टेंथ में, आपके ट्वेल्थ में, या आपने ग्रेजुएशन करा हुआ है, आपका सिक्सटी परसेंट से कम है तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एंड एक कंडीशन और है, अगर आपने लास्ट थ्री मंथ में कभी zoho का एग्जाम नहीं दिया है, इंटरव्यू नहीं दिया है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। अगर आपने एग्जाम दिया हुआ है तो आप उसको अप्लाई नहीं कर सकते, कंपनी ने मेंशन करा हुआ है। आप ट्वेंटी टू बैच के स्टूडेंट हो तो आप उसको एलिजिबल नहीं हो, सिर्फ nineteen, twenty and twenty one batch eligible होने वाला है इस ड्राइव के लिए। बात करें आपके जॉब के रोल के बारे में, आपको जॉब मिलती है कंपनी में तो आप लोगों को काम क्या करना पड़ेगा, कंपनी ने मेंशन भी करा हुआ है जॉब डिस्क्रिप्शन वाले सेक्शन में। अब सॉफ्टवेयर डेवलपर की जॉब है तो कोडिंग तो आप लोगों को आनी चाहिए, आप लोगों को कोड राइट करना पड़ेगा। प्लस कंपनी के सॉफ्टवेयर होने वाले हैं, जो कंपनी का कोई प्रोजेक्ट आएंगे उसमें कोई न्यू फीचर ऐड करना है या उसको टेस्ट करना हुआ तो वो आप लोगों को करना पड़ेगा। प्लस इसके साथ साथ जो कंपनी के एग्जिस्टिंग सॉफ्टवेयर होने वाले हैं, प्रोजेक्ट होने वाले हैं, उनको आप लोगों को मेंटेन करके रखना पड़ेगा। अगर सॉफ्टवेयर में कोई प्रॉब्लम आती है, कोई बग आता है तो आप लोगों को सॉल्व करना पड़ेगा, ट्रबल शूटिंग करनी पड़ेगी, डिबग करना पड़ेगा। एंड जो कंपनी के अदर डेवलपर होने वाले हैं उनके साथ आप लोगों को काम करना पड़ेगा एज अ टीम में। एंड आप लोगों को मोबाइल एप्लीकेशन डेवलपमेंट में उसकी डिजाइनिंग में पार्टिसिपेट करना पड़ेगा, आपको जॉब मिलती है। बात करें इसके Exam Pattern के बारे में तो कंपनी ने मेंशन करा हुआ है टोटल आपके फाइव राउंड होने वाले हैं। पहला राउंड आपका होगा एफटी का, जो कि अप्रॉक्सीमेट डेढ़ घंटे का होने वाला है। फर्स्ट राउंड क्लियर करोगे देन आप लोगों को सेकंड राउंड देने का मौका मिलेगा, जो कि कोडिंग का राउंड होने वाला है। तीन घंटे का आपका एग्जाम होगा।
जिसमें फाइव प्रोग्रामिंग के क्वेश्चन आएंगे आपके एग्जाम में। सेकंड राउंड क्लियर करते हो तो आपको थर्ड राउंड देने का मौका मिलेगा, जो कि दो घंटे का होने वाला है, जो कि एडवांस कोडिंग राउंड होने वाला है। एक कोडिंग का क्वेश्चन आपके एग्जाम में आने वाला है एंड इस एग्जाम में आप लोगों की स्क्रीन शेयर की जाएगी, जो कि थर्ड राउंड होने वाला है। थर्ड राउंड क्लियर करोगे तो आपका फोर्थ राउंड होगा, जो कि टेक्निकल इंटरव्यू होने वाला है, जो कि अप्रॉक्सीमेट डेढ़ घंटे का होगा, जो कि ऑनलाइन ही होगा, जिसमें वो लोग आपकी टेक्निकल स्किल्स, आपकी प्रॉब्लम सॉल्विंग स्किल्स, आपके लॉजिक्स एंड आप लोगों से कुछ कोड भी कराएंगे, जो कि एमसीक्यू टाइप के होने वाले हैं। आप लोगों को उनका आउटपुट बताना पड़ेगा, जो कि आपको टेक्निकल राउंड में होने वाला है। टेक्निकल राउंड क्लियर करोगे देन आप लोगों को एचआर राउंड देने का मौका मिलेगा, जो कि अप्रॉक्सीमेट एक घंटे का होने वाला है। एचआर राउंड क्लियर करोगे तो आप लोगों को जॉब मिल सकती है zoho कंपनी में सॉफ्टवेयर डेवलपर पोजीशन के लिए। तो I hope आप लोगों को Exam Pattern समझ में आ गया होगा। Now main point के अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलने वाला है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलेगा, आपको नीचे एक फॉर्म मिलेगा, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। आपका नेम, आपका मोबाइल नंबर, आपका ईमेल एड्रेस, आपका डिपार्टमेंट, मतलब आपका ग्रेजुएशन, आपने बी कराया, बी टेक कराया, एम कॉम कराया, बी सी कराया, बी एस सी कराया, चेकआउट करेगा, आपको सारे ऑप्शन मिलने वाले हैं। अगर आप लोगों की डिग्री या ब्रांच लिस्ट में नहीं आती तो आपको एक ऑप्शन मिलेगा अदर्स वाला, अदर्स सेलेक्ट कर सकते हो। अदरवाइज जो भी आपकी डिग्री होने वाली है आपको लिस्ट में मिल जाएगी। सेलेक्ट करने के बाद आपका स्ट्रीम, आप आईटी से हो या नॉन आईटी से हो, चेकआउट करेगा, आपको ऑप्शन मिल जाएगा। देन आपका पासिंग ईयर, आप नाइनटीन के स्टूडेंट हो, ट्वेंटी या ट्वेंटी वन, आपको तीनों ऑप्शन मिलने वाले हैं। देन आपके कॉलेज का नाम, आपका डेट ऑफ बर्थ, देन एक ऑप्शन होगा वर्क एक्सपीरियंस वाला, आपने किसी कंपनी में काम करा हुआ है तो आप डाल सकते हो, अदरवाइज फ्रेशर हो गए तो जीरो फिलअप करिएगा। देन आपका एड्रेस, एंड लास्ट में एक ऑप्शन होगा डिस्ट्रिक्ट वाला, अगर आप लोगों की डिस्ट्रिक्ट लिस्ट में आती है तो आप लोग सेलेक्ट कर सकते हो, अदरवाइज एक ऑप्शन होगा अदर्स वाला, उस पर क्लिक करेगा। अदर्स पर क्लिक करने के बाद अपना रेज्यूमे अपलोड करेगा, अपलोड करने के बाद सबमिट पर क्लिक करेगा एंड आप लोगों का अप्लाई हो जाएगा। बात करें आपकी सैलरी के बारे में तो कंपनी ने मेंशन नहीं करा हुआ है, लेकिन आप लोग फ्रेशर हो तो आप लोगों को अप्रॉक्सीमेट फोर एल पी का पैकेज मिल जाएगा कंपनी की तरफ से। या आप किसी कंपनी में काम कर रहे हो तो उसके अकॉर्डिंग आप नेगोशिएट कर सकते हो कंपनी से, आप सेलेक्ट होते हो कंपनी में तो। एंड एक पॉइंट मैं आपको और क्लियर कर दूं कि अप्लाई करने के बाद आपके पास कंफर्मेशन का मेल नहीं आएगा, आप अप्लाई करोगे आपके पास डायरेक्ट टेस्ट का लिंक आएगा। एंड सेकंड मेन पॉइंट कि टेस्ट का लिंक कब आने वाला है, तो बता दूं कि जॉब जस्ट अभी पोस्ट की गई है, सबसे पहले मैं ही वीडियो बना रहा हूँ उसके ऊपर, तो अप्रॉक्सीमेट वन मंथ का टाइम लगेगा आपके पास टेस्ट का लिंक आने में, लेकिन आप लोगों के पास टेस्ट का लिंक आ ही जाएगा और आप लोग अप्लाई करने वाले हो। एंड लास्ट थ्री मंथ में आपने जो का एग्जाम नहीं दिया है तो 99% चांसेस हैं कि आप लोगों के पास टेस्ट का लिंक आ ही जाएगा, आप लोग अप्लाई करेगा। तो आई होप मैंने आप लोगों को सबको समझा दिया होगा फर्स्ट जॉब के बारे में। ना बात करते हैं सेकंड जॉब के बारे में, लेकिन उससे पहले मैं आप लोगों को एक प्लेटफॉर्म के बारे में इंट्रोड्यूस कराने वाला हूँ, जिसका नाम है Relevel, जो कि एक ऑनलाइन टूर्नामेंट प्लेटफॉर्म है। एंड इस प्लेटफॉर्म पर 50 प्लस कंपनियां हायरिंग कर रही हैं, चाहे आप फ्रेशर हो चाहे आप ग्रेजुएट हो चुके हो तो भी आप इसको अप्लाई कर सकते हो। एंड यहाँ परसेंटेज का कोई क्राइटेरिया नहीं है, आपका सिक्सटी परसेंट से कम है आपके टेंथ में, आपके ट्वेल्थ में, आपके ग्रेजुएशन में, तो भी आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। एंड यहाँ रेज्यूमे शॉर्टलिस्ट नहीं होगा, आप लोग अप्लाई करोगे आपके पास टेस्ट का लिंक आएगा, टेस्ट क्लियर करते हो तो आपको अप्रॉक्सीमेट फिफ्टीन एल पी तक का पैकेज मिल सकता है कंपनी की तरफ से। एंड जो आपका एग्जाम है वो ट्वेंटी टू जून को होगा।
एग्जाम क्लियर करोगे तो आप लोगों को स्कोर मिलेगा, उसके बेसिस पर आप डिफरेंट डिफरेंट कंपनी के लिए अप्लाई कर सकते हो। जैसे कि कोऑर्डिनेशन है, लीडो है, रेजर पे है, अर्बन कैप है, अपग्रेड है, वन एम जी है, और भी बहुत सारी कंपनियां हैं। आप लोग फिफ्टी प्लस कंपनी में अप्लाई कर सकते हो अपने स्कोर के बेसिस पर। तो आप लोगों को अप्लाई करना है तो इसका लिंक मिलने वाला है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। एंड ये एग्जाम फ्री नहीं होने वाला, इसके लिए आपको पे करना पड़ेगा, जिसकी फ़ी है वन थाउजेंड नाइन्टी नाइन। लेकिन आप लोग Coupon Code यूज़ करते हो टी ई पी टेन, तो आप लोगों को टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। आफ्टर डिस्काउंट आपको पे करना पड़ेगा वन सेवन नाइन नाइन। एंड इसके ऊपर मैंने पर्टिकुलरली डेडिकेटेड वीडियो बनाया हुआ है, कैसे आपको अप्लाई करना है, क्या आपका सिलेबस होने वाला है, क्या आपके एग्जाम का पैटर्न होने वाला है। एक बार चेकआउट करिएगा इस वाली वीडियो को, इसका लिंक मिलने वाला है आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। ना बात करें सेकंड जॉब के बारे में, जो कि ट्रेन्स कंपनी की तरफ से आ रही है। तो ट्रेन्स कंपनी भी हायरिंग कर दी है फ्रेशर को। अगर आप लोगों ने बी बी टेक करा हुआ है, एम सी ए करा हुआ है, तो आप इसको अप्लाई कर सकते हो। आपने अपना B B tech C S I T branch से या सर्किटल ब्रांच से करा हुआ है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। लाइक इलेक्ट्रिकल के स्टूडेंट हो, इलेक्ट्रॉनिक के स्टूडेंट हो, तो आप लोग एलिजिबल होने वाले हो। बात करें बैच के बारे में तो सिर्फ ट्वेंटी वन बैच एलिजिबल होने वाला है। आप नाइनटीन बैच के स्टूडेंट हो, ट्वेंटी बैच के स्टूडेंट हो, तो आप लोग इसको अप्लाई नहीं कर सकते। एंड यहाँ परसेंटेज का क्राइटेरिया भी मेंशन करा हुआ है, आपका एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट होना चाहिए आपके टेंथ में, आपके ट्वेल्थ में, या आपने ग्रेजुएशन करा हुआ है, B B tech, M C A, आपका एटलीस्ट सिक्सटी परसेंट है तो आप लोग इसको अप्लाई कर सकते हो। ना बात करें कि आप लोगों को अप्लाई कैसे करना है, तो अप्लाई करने के लिए आपको लिंक मिलने वाला है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, आपको लिंक पर क्लिक करना है। लिंक पर क्लिक करने के बाद कुछ टाइप का पेज खुलेगा, आपको ये फॉर्म फिलअप करना पड़ेगा। आपका फर्स्ट नेम, आपका लास्ट नेम, आपका ईमेल एड्रेस, फोन नंबर डालिएगा, आपके कॉलेज का नाम, आपका यूनिवर्सिटी, आपका स्ट्रीम जो भी हो, सी एस आई टी, आपका टेंथ का परसेंटेज, ट्वेल्थ का परसेंटेज एंड आपका ग्रेजुएशन का परसेंटेज फिलअप करेगा। फिलअप करने का सबमिट पर क्लिक करेगा एंड अप्लाई करने के बाद आप लोगों के पास कंफर्मेशन का मेल भी आने वाला है कंपनी की तरफ से। एंड आप लोगों को स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा कि आप लोगों ने इसके लिए अप्लाई कर दिया है। आप थोड़ा वेट करिएगा, आप सेलेक्ट होते हो तो आपके पास टेस्ट का लिंक आने वाला है। टेस्ट क्लियर करते हो, इंटरव्यू क्लियर करते हो तो आप लोगों को जॉब मिल सकती है। तो आई होप मैंने आप लोगों को सबको समझा दिया होगा। इसके अलावा फिर भी कोई डाउट होता है नीचे कमेंट बॉक्स से कमेंट कर सकते हो, टेलीग्राम पर मैसेज कर सकते हो, मैं आप लोगों की हेल्प कर दूंगा। एंड वीडियो पसंद है लाइक कर देना। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and good bye.